सो गाइस, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं वीवो के T3 device के अंदर अपने फोन के अंदर एप्लीकेशंस को फुल डिस्प्ले में एक्सेस कैसे करेंगे। गाइस अगर आप भी अपने फोन के अंदर एप्लीकेशंस को फुल डिस्प्ले में रन करना चाहते हो तो इजीली कर सकते हो। वैसे बहुत सारी एप्लीकेशंस ऑलरेडी फुल डिस्प्ले में होती है, बट बहुत सी ऐसी एप्लीकेशंस होती है जो फुल डिस्प्ले में नहीं होती, तो अगर उन्हें करना चाहे तो कर सकते हैं। मोस्ट ऑफ केसेस में लोग वीडियो प्लेयर एप्लीकेशन को फुल डिस्प्ले में करना चाहते हैं, क्योंकि जब कोई वीडियोस प्ले करते हो अगर उसको आप स्पिंच करते हो यू नो इस तरीके से, तो फुल स्क्रीन में नहीं होती, तो आप उसे कर पाओगे इस ऑप्शन का एक्सेस करते हुए। अभी चलो डेमो करते हैं, आपको दिखाते हैं फुल डिस्प्ले ऐप सेटिंग्स का एक्सेस कैसे करते हैं। वेल गाइस, फोन के अंदर फुल डिस्प्ले ऐप सेटिंग को एक्सेस करने के लिए हम ओपन करेंगे अपने फोन सेटिंग को। सेटिंग्स हमने ऑलरेडी ओपन करा हुआ है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना, इसमें एक सेटिंग्स होगी डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, आप इसको फॉलो करेंगे, एक बार प्रेस करके ओपन करते हैं, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना, इसमें दो ऑप्शंस लास्ट में मिलेगा। पहला है full screen display of apps, जो ऑलरेडी फुल डिस्प्ले होती है लाइक एप्लीकेशन, तो वो दिख जाती है। अगर मैं प्रेस करूँ तो एक दो में भी होगी, तो यहाँ पर दो एप्लीकेशन करंट टाइम पे है जो अभी फुल स्क्रीन में हमारे फोन के अंदर है। जो पहले से होती है वो इसके अंदर दिखाई देती है, बट जो आप खुद करते हो वो सेकेंड वाले ऑप्शन के अंदर दिखाई देती है। इसको आप प्रेस करना, इसमें आपको टोटली एप्स मिल जाएंगी। जितने भी आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं लाइक एप्लीकेशन मिल रहे हैं, उसके अंदर आप देखेंगे ऑटोमेटिक फिटिंग लगा हुआ है। तो जो ऑटोमेटिक फिटिंग है, तो जिस तरह से डेवलप हुई होती है वैसे ऑटोमेटिक फिट होती है। अगर मैं इसको बिंग ऐप को प्रेस करता हूँ तो ये ऑटोमेटिक फिटिंग है। जो कैमरे का स्टेटस बार होता है, जिस तरह से कैमरा जहां पर है वो एक स्टेटस बार होता है, उस एरिया को कवर करके रखता है। तो अगर आपने उस एरिया को कवर से हटाना है तो आपको सेकेंड वाले ऑप्शन को चेक मार्क कर देना है। जहां पर कैमरा होता है वहां तो डिस्प्ले आ नहीं सकती, बट उसके कैमरे के एरिया को छोड़ के बाकी प्रॉपर फुल स्क्रीन में इस ऐप्स को एक्सेस कर पाओगे आप सेकेंड वाले ऑप्शन को प्रेस करके। और वीडियोस भी आप स्पिंच करोगे तो कैमरे का ही एरिया सिर्फ ब्लिंक रहेगा, बाकी सभी स्क्रीन में आप फुल्ली एक्सेस कर पाओगे अपने ऐप्स को। आई थिंक इस समझोगे फुल डिस्प्ले ऐप्स का एक्सेस कैसे करना था वीवो के T3 device के अंदर।